Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यूनिट फिफ्थ, ठीक है। इससे पहले हमने एक से चार यूनिट तक, ठीक है, जो कि आपके very short answer type question है या एक लाइन में उत्तर देने वाले अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, वन टू फोर यूनिट तक हमने कंप्लीट कर लिया, डिस्कस कर लिया। आज हम बात करेंगे फिफ्थ यूनिट की, ठीक है। इसमें हम डिस्कस करेंगे जो भी आपके क्वेश्चन दे रखे हैं फोर्टी सिक्स से आगे जितने भी क्वेश्चन होंगे आपके यूनिट नंबर फाइव में, ठीक है। तो इसमें हम डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं या पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको सभी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। तो पहला आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि प्रश्न नंबर फोर्टी सिक्स कह रहा है ठोसों के क्रिस्टल जालक किससे मिलकर बने होते हैं, ठीक है। जो आपके ठोस है उनके क्रिस्टल जालक यानी कि लैटिस यूनिट किससे मिलकर बने होते हैं, ये आपने बताना है, ठीक है। तो ये क्या होता है, एक आपका कोई जालक होता है जिसमें छोटे छोटे आपके यूनिट्स मिले होते हैं, उन यूनिट्स की अगर हम बात करें तो उन्हीं को हम कहते हैं क्रिस्टल जालक, ठीक है, या एक इकाई जालक, उनसे मिलकर एक आपके जालक का निर्माण होता है। तो वो कह रहा है कि ये किससे मिलकर बने होते हैं, ठीक है। तो ये सामान्यतः आपके धनायनों और ऋणायनों से मिलकर बने होते हैं, ठीक है। मान लो आपका NaCl ले लो, ठीक है। NaCl के अगर हम जालक की बात करें तो किससे मिलकर बना होता है, Na plus और Cl minus, ठीक है। तो इसका जो आपका NaCl है ये भी क्या बनाता है, आपका क्रिस्टल जालक बनाता है। तो हम कह सकते हैं कि आपके जो क्रिस्टल जालक होते हैं ठोसों के, वो आपके धनायन और ऋणायनों से मिलकर बने होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन कह रहा है आयनिक ठोसों के गलनांक और क्वथनांक उच्च होते हैं क्यों? जो आपके आयनिक ठोस होते हैं मीन्स ऐसे ठोस जिनको जल में डालने पर जो आयंस में ब्रेक हो जाते हैं, ठीक है। जैसे नमक, मोस्टली हमारा नमक क्या है आपका ठोस है, ठीक है। कैसा ठोस है, आयनिक ठोस है। जल में डालने पर ये Na plus और Cl minus में क्या हो जाता है, ब्रेक हो जाता है। और बहुत सारे ऐसे ठोस हैं जो कैसे होते हैं, आयनिक, यानी कि जिनमें आयंस रहते हैं। तो इनमें अगर आयंस हैं तो इन दोनों के बीच में क्या लगेगा, force of attraction, Na plus और Cl minus, ठीक है। इन दोनों के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैसा होगा, स्ट्रांग होगा, ठीक है। तो कह रहा है ठोसों के गलनांक और उच्च गलनांक कैसे होते हैं, उच्च होते हैं, क्यों होते हैं? तो भैया इनकी जो क्रिस्टलीय संरचना होती है वो कैसी होती है, आयनिक, ठीक है। तो आयनिक क्रिस्टलीय संरचना के कारण ही इनके गलनांक और क्वथनांक कैसे होते हैं, उच्च होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका अड़तालीस कह रहा है आयनिक ठोस में विपरीत आवेशित आयन, ठीक है, कौन से विपरीत आवेशित आयन, ठीक है। एक मान लो आपका क्या है जिसपे माइनस का चार्ज है, दूसरा आपका क्या है जिसपे प्लस का चार्ज है। तो ये दोनों आपस में एक दूसरे के कैसे हैं, विपरीत हैं, ठीक है। प्लस वाला चार्ज माइनस वाले चार्ज के तुलना में कैसा है, एक दूसरे के विपरीत है, ठीक है, अपोजिट चार्ज है, ठीक है। विपरीत आयन कह रहा है परस्पर किस के द्वारा जुड़े रहते हैं, ठीक है। तो ये जो आपका ए माइनस और बी प्लस, ठीक है, तो क्या बन जाएगा इसमें आपका ए बी, तो ये आपस में किसके द्वारा जुड़े रहते हैं ये आपको बताना है, ठीक है। तो इनके बीच में एक बल लगता है, ठीक है, क्या लगता है? बल, जिसे हम वैद्युत बल कहते हैं। क्या कहते हैं? वैद्युत बल कहते हैं या इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के नाम से हम जानते हैं। तो ये बल इन दोनों में जो है लगा रहता है, ठीक है, कौन सा? वैद्युत बल या इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ठीक है, विपरीत आवेशित वाले अणुओं में, ठीक। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है आणविक ठोस क्या है, ठीक है, क्या आणविक ठोस क्या है ये आपने बताना है। तो ये हो जाएगा आपका आयोडीन आपका आणविक ठोस है, सल्फर भी आपका आणविक ठोस है और सफेद फास्फोरस आपका क्या है, आणविक ठोस है। तो ये तीनों आपने क्या करना है, आणविक ठोस है आपके, ठीक है। अगर आणविक ठोस पूछे तो इस तरह से आपको तीनों लिख देना है, ठीक है। आयोडीन हो जाएगा, सल्फर और सफेद फास्फोरस। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है एच टू ओ अणुओं के मध्य कौन सा अंतरा अणुक आबंध होता है? एच टू ओ जल के अणुओं के बीच में कौन सा आपका अंतरा अणुक या आपका इंट्रामोलिकुलर फोर्स होता है, ठीक है। क्या होता है? इंट्रामोलिकुलर फोर्स, मतलब एक ही अणु में लगने वाला बल, कौन सा? एक ही अणु में, ठीक है, एक ही अणु में लगने वाला बल आपका क्या कहलाता है? इंट्रामोलिकुलर फोर्स, ठीक है। तो ये कौन सा होता है आपका, इसमें हाइड्रोजन आबंध होता है। कौन सा होता है? हाइड्रोजन आबंध होता है, ठीक है। तो हाइड्रोजन आबंध एच टू ओ, ठीक है। इसकी अगर हम बात करें तो इसमें जो आपका हाइड्रोजन रहता है वो एक पूरे ऑक्सीजन द्वारा जुड़ा रहता है, लेकिन इसका जो दूसरा हाइड्रोजन होता है, ठीक है, दूसरा हाइड्रोजन होता है वो किसके द्वारा जुड़ा रहता है? डॉट डॉट डॉट, ठीक है। क्या बनाता है आपका? डॉट डॉट डॉट, कुछ इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से इन दोनों के बीच में जो बॉन्ड बनता है वो कैसा होता है? हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि जो आपका एच टू ओ है इनके अणुओं के बीच में आपका हाइड्रोजन बंध, ठीक है, बनता है। 51 कह रहा है ठोस पदार्थों के क्रिस्टल जालक किससे मिलकर बने होते हैं? जो आपके ठोस पदार्थ होते हैं या आपके सॉलिड सब्स होते हैं, इनके जो मॉलिक्यूल हैं, ठीक है, या क्रिस्टल हैं, वो किससे मिलकर बने होते हैं? तो ये सभी आपके परमाणुओं से मिलकर बने होते हैं, ठीक है। किससे बने होते हैं? परमाणुओं से मिलकर जो है बने होते हैं, ठीक है। ठोस पदार्थों के क्रिस्टल किससे? परमाणु, ठीक है। मान लो भाई आपका फिर से आ जाएगा एन ए प्लस और सी एल माइनस, ठीक है। तो ये क्या है आपके एक ठोस पदार्थ का निर्माण करेंगे जिसको हम क्या कहते हैं, सामान्यतः नमक कहते हैं, ठीक है, या लवण कहते हैं। 52 कह रहा है ग्रेफाइट का कैसा स्ट्रक्चर है? तो ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर आपका कैसा है ये आपने बताना है। तो ये कैसा होता है आपका? लेजर स्ट्रक्चर होता है। कैसा होता है आपका? लेजर संरचना।
ठीक है, ग्रेफाइट लेजर संरचना, ठीक, याद रहेगा ना, ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर कैसा होगा आपका, एक लेजर संरचना होगी। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है ब्रेग समीकरण का सूत्र क्या है। हमने लॉन्ग आंसर में जाना था इसको, ब्रेग समीकरण क्या होता है आपका, एन लैम्डा इजकल टू क्या होता है आपका टू डी साइन थीटा, क्या होता है N lambda is equal to two D sine theta, जिसे ब्रैग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो याद रखना एन लैम्डा बराबर टू डी साइन थीटा, जो कि आपका ब्रेग समीकरण का सूत्र है। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है क्या रबड़ क्रिस्टलीय ठोस है। क्या रबड़ आपका क्रिस्टलीय ठोस है, मीन्स अगर आप रबड़ को काटोगे तो क्या आपको उसमें क्रिस्टल मिलेंगे? भाई रबड़ को काटने पर आपको क्रिस्टल दिखाई देंगे? नहीं दिखाई देंगे। तो हम कहते हैं कि ये जो रबड़ है आपका ये कैसा है, अक्रिस्टलीय ठोस है, ठीक है, क्रिस्टलीय ठोस नहीं है आपका रबड़। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है क्रिस्टल का आकार किस पर निर्भर करता है। तो भाई क्रिस्टल का आकार किस पर निर्भर करेगा, बनाने की विधि, ठीक है, किस तरह का क्रिस्टल हम बना रहे हैं इस विधि पर जो है वो निर्भर करेगा, ठीक है। एट मेथड ऑफ प्रिपरेशन, किस तरह से हमने उसको क्रिस्टल को बनाया है, प्रिपेयर किया है, तो इस पर जो है क्रिस्टल का आकार डिपेंड करता है या निर्भर करता है। क्वेश्चन नंबर 56 की अगर हम बात करें तो कह रहा है केसीएल की संरचना होती है, जो आपका केसीएल है इसकी संरचना कैसी होती है ये आपने बताना है, ठीक है। केसीएल की संरचना कैसी होती है, तो ये आपका जो केसीएल है ये एक सरल घनीय संरचना होती है। केसीएल की संरचना कैसी होगी आपकी, एक सरल घनीय संरचना होगी, ठीक है, कुछ इस तरह से, ठीक, आपका K प्लस और Cl माइनस कुछ इस तरह से लगा रहेगा। तो हम कहते हैं कि इसकी संरचना कैसी होती है, एक सरल घनीय संरचना होती है केसीएल की। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है ब्रेवाइज जालक कितने प्रकार के होते हैं। इसको हमने लॉन्ग आंसर में पढ़ा था कि जो आपके ब्रेवाइज जालक होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो ए ब्रेवाइज ने 1848 में आपने सुना था क्या, ए ब्रेवाइज आपके थे, ठीक है, क्या थे, ब्रेवाइज, जिन्होंने 1848 ईस्वी में, ठीक है, कब, 1848 ईस्वी में जालक को कितने भागों में बताया था कि ये 14 प्रकार के होते हैं, ऐसा इनने कहा था, ठीक है। किसने, ए ब्रेवाइज ने 1848 में कहा था कि जो आपके जालक होते हैं वो कितने तरह के होते हैं, 14 तरह के होते हैं, ठीक है। तो कितने तरह के हो जाएंगे आपके ब्रेवाइज जालक, भाई जालक जालक होता है लेकिन ब्रेवाइज ने बताया था इसलिए इनको क्या कह दिया, ब्रेवाइज जालक कह दिया, ठीक है। कितने तरह के होते हैं आपके, 14 टाइप के होते हैं, ठीक। तो ये आपके कितने तरह के हो जाएंगे, 14 तरह के हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है नमक किस प्रकार का ठोस है। नमक कैसा ठोस है आपका, नमक आपका क्रिस्टलीय ठोस है। कैसा है आपका, क्रिस्टलीय ठोस, ठीक है।
क्रिस्टलीय ठोस या क्रिस्टलीन सॉलिड है। कैसा है? क्रिस्टलीन सॉलिड है, क्रिस्टलीय ठोस। मीन्स इसको अगर आप ब्रेक करोगे, क्या करोगे, अगर आप नमक को तोड़ोगे तो आपको क्रिस्टल मिलेंगे। क्या मिलेंगे? क्रिस्टल्स मिलेंगे, ठीक है। इसलिए क्या है, नमक आपका एक क्रिस्टलीय ठोस है। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है NaCl की अवस्था क्या है? जो आपका NaCl है इसकी अवस्था क्या है, ठीक है। तो NaCl की अगर हम बात करें जो कि आपका नमक कहलाता है, क्या कहलाता है? नमक या साल्ट, ठीक है, या लवण। तो इसकी संरचना भी ये कैसा होता है आपका? ठोस होता है। कैसा होता है? सॉलिड होता है, ठीक है। तोड़ने पर आपको क्या मिलता है भाई? क्रिस्टलीय संरचना या क्रिस्टलीय ठोस, ठीक है। तो ये आपका कैसा रहेगा भाई? सॉलिड स्टेट में रहता है, ठीक है, नमक आपका, ठीक। तो इस तरह से आपका यूनिट फाइव, ठीक है, यूनिट फाइव, ठीक है, एक से लेकर आपके यूनिट फाइव तक जितने भी आपके very short answer type question है, ठीक है, very short answer type question है, इनको हमने डिस्कस कर लिया है वन टू फिफ्थ यूनिट तक। इसके बाद आगे हम बात करेंगे सिक्स सेवन एट, ठीक है, तीन यूनिट्स आपके बचे हुए हैं, उनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो यहाँ तक आपका फोर फिफ्थ यूनिट तक जो है कंप्लीट हो जाते हैं, इनको अच्छे से आपने पढ़ लेना है, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.